Welcome to Exam Sahpathi. आज के इस वीडियो में हम लोग ctet paper 2 जो कि हमारा 60 मार्क्स का होता है, ठीक है, इसमें हम लोग social studies का syllabus wise जो syllabus जो है topic wise कवर कर रहे हैं। और इसमें आज का जो topic होगा वो पॉलिटिकल साइंस का topic है, प्रजातंत्र यानी कि Democracy, ठीक है। तो आइए इसे स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसको। सबसे पहले जानते हैं क्या है आपका प्रजातंत्र। प्रजातंत्र को आप बोलते हो Democracy English में, ठीक है, जो आपका लोकतंत्र भी कहा जाता है, आपका लोकतंत्र या फिर प्रजातंत्र, ये आपका English में होता है Democracy. ये किससे बना है? तो यूनानी शब्द से बना है। ये भी आपसे पूछ लिया जाता है कि किस शब्द से Democracy शब्द का उत्पत्ति हुई है, तो ये यूनानी शब्द है जिसका नाम क्या है, जो कहा जाता है आपका डेमोक्रेसिया, ठीक है। तो डेमोक्रेसिया से आपका Democracy की उत्पत्ति हुई है। यूनानी भाषा में डेमोस का अर्थ क्या होता था? तो वो होता था लोग यानी कि पीपुल। और क्रेसिया का क्या अर्थ होता था? तो क्रेशिया का अर्थ होता था शासन यानी कि रूल। तो इसीलिए जो है जो आपका Democracy है, यानी कि जो ये वर्ड था डेमोक्रेटिया, ठीक है, इसका मतलब हो गया लोगों का शासन, ठीक है, लोगों का शासन। तो याद रखना कि आपका Democracy में जो है Democracy अर्थात लोकतंत्र का क्या अर्थ होता है, तो ये होता है लोगों का शासन, ठीक। तो ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। आगे देखते हैं हम लोग प्रजातंत्र शासन का वह रूप जिसमें शासकों का चुनाव जनता द्वारा किया जाता है, प्रजातंत्र या लोकतंत्र किया जा कहलाता है। तो आप जानते हो ये प्रजातंत्र या फिर लोकतंत्र क्यों कहा जाएगा, क्योंकि इसमें जो हमारे शासक हैं यानी कि हमारे जो नियम कानून बनाने के लिए हम लोग जिन्हें चुनते हैं, ठीक है, उनका चुनाव हमारे द्वारा ही किया जाता है, जो हमारे लिए नियम कानून बनाते हैं, ठीक। तो इस जो है प्रकार के शासन प्रणाली को क्या कहा जाता है, तो प्रजातंत्र या फिर लोकतंत्र कहा जाता है। संसद हमारे लोकतंत्र का आधार स्तंभ है, ठीक है। तो आप सब जानते हैं कि आप जिनको चुनते हैं, ठीक है, वो सब जो है आपके संसद में विधानसभाओं में बैठ करके हमारे लिए नियम कानून बनाते हैं और अपने निर्वाचित प्रतिनिधियों के माध्यम से उसमें हम प्रतिनिधित्व पाते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे लिखा है ना, निर्वाचित प्रतिनिधियों के माध्यम से हम लोग क्या करते हैं, किसी एक प्रतिनिधि को चुनते हैं, ठीक है, जो हमारे यहाँ का उम्मीदवार खड़ा होता है उसको जो जीतता है वो आपका प्रतिनिधि होता है, ठीक है। और वही प्रतिनिधि कहाँ पे जाता है, आपके संसद में, ठीक है। किसकी ओर से, तो हमारे यानी कि जनता की तरफ से वो संसद में जाता है, ठीक। यानी कि जनता इसमें प्रत्यक्ष रूप से तो नहीं लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से भाग ले रही है, ठीक है, क्योंकि जनता ने ही एक प्रतिनिधि चुन करके भेजा है। अगला हमारा पॉइंट देखें, प्रजातंत्र की मुख्य विशेषताएं क्या हैं। प्रजातंत्र में प्रमुख फैसले लेने की शक्ति लोगों द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों यानी कि जो आपके रिप्रेजेंटेटिव्स हम लोग चुनते हैं, जो प्रतिनिधि हमारे जो है विधानसभा या फिर लोकसभा हमारे क्षेत्र में जो होते हैं, जिन्हें हम चुन करके भेजते हैं, ठीक है, वही लोग हमारे लिए क्या करते हैं, प्रमुख फैसले लेते हैं।
लोग प्रत्यक्ष रूप से निर्णय प्रक्रिया में सहभागी नहीं होते। देखिए, अभी मैंने ऊपर ही बताया कि प्रत्यक्ष रूप से नहीं होते हैं, क्योंकि प्रत्यक्ष रूप से तब होते जब जनता जाकर के संसद में बैठती। जनता तो संसद में जाके बैठती नहीं है, जनता में जाते हैं ये प्रतिनिधि जिनको हम लोग चुन के भेजते हैं। तो जनता जो है वो प्रत्यक्ष रूप से निर्णय प्रक्रिया में सहभागी नहीं होती है, जनता जो है अप्रत्यक्ष रूप से होती है, ठीक, क्योंकि जनता की तरफ से कौन जाता है, तो जनता की तरफ से ये आपका प्रतिनिधि चुन करके जाता है, ठीक है, और यही हमारे लिए प्रमुख फैसले लेता है। अगला हमारा है लोकतंत्र में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराए जाते हैं, तो ये भी आपको पता है। लोकतंत्र में आपका स्वतंत्र चुनाव होता है, निष्पक्ष चुनाव कराए जाते हैं, प्रत्येक व्यक्ति जो है वोट दे सकता है। तो अगला पॉइंट यही है, प्रजातंत्र में हर वयस्क नागरिक एक वोट दे सकता है, ठीक है, चाहे उसका धर्म कोई भी हो, शिक्षा का स्तर कोई भी हो, जाति कुछ भी हो, या वो गरीब है या अमीर, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कोई भी अगर वयस्क नागरिक है, अट्ठारह साल से ऊपर का व्यक्ति है, तो वो एक वोट दे सकता है, ठीक है। इसे क्या कहा जाता है? इसे ही सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार कहा जाता है, ठीक, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार इसे किया कहा जाता है, ओके। सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का विचार समानता के विचार पर आधारित है। समानता के विचार पर कैसे आधारित है? आपने देखा कि कोई भी धर्म का हो, कोई भी शिक्षा स्तर का हो, कोई भी जाति का हो, गरीब हो, अमीर हो, सबको केवल एक वोट का ही जो है अधिकार दिया गया है, ठीक है। तो ये आपका सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार ये समानता का विचार दिखाता है कि हाँ, यहाँ पे तो समानता है, सब लोगों को एक समान जो है वोट का अधिकार दिया गया है। अगला पॉइंट देखते हैं हम लोग, प्रत्येक व्यक्ति का वोट का जो एक समान मूल्य होता है, ठीक है, प्रत्येक व्यक्ति के वोट का एक समान मूल्य होता है। इसका मतलब क्या है? अभी आपको बताया कि केवल एक ही वोट व्यक्ति दे सकता है, कोई भी अमीर गरीब, अमीर गरीब, पढ़ने में कोई ज़्यादा अच्छा है नहीं अच्छा है, कोई मतलब नहीं है, ठीक है ना। देश का हर वयस्क स्त्री पुरुष, चाहे उसका आर्थिक स्तर, जाति, धर्म कुछ भी क्यों ना हो, एक ही वोट दे सकता है। तो आप याद रखना कि प्रत्येक वोट का मूल्य जो है समान होता है, एक समान मूल्य होता है, सबकी वैल्यू सेम होती है। प्रजातांत्रिक सरकार को संवैधानिक कानूनों और नागरिक अधिकारों द्वारा खींची गई लक्ष्मण रेखाओं के भीतर ही काम करना चाहिए। यानी कि जो आपकी लोकतांत्रिक सरकार होती है, प्रजातांत्रिक सरकार होती है, जो भी आपके संवैधानिक कानून बनाए गए हैं और नागरिकों का जो अधिकार दिए गए हैं उसका उल्लंघन किए बिना ही, उसके अंतर ही इनको काम करना पड़ता है, ठीक है। यानी कि संवैधानिक कानूनों के अंतर्गत, और ऐसा इस तरह से काम करे ताकि नागरिकों के अधिकार, नागरिकों के अधिकार भी वंचित ना हो, ठीक है, नागरिक अपने अधिकार से वंचित ना हो, ऐसा।
अगला हमारा है लोकतंत्र शासन का अधिक जवाबदेही वाला रूप होता है। ठीक है, लोकतंत्र जो है शासन का अधिक जवाब जवाबदेही वाला रूप क्यों होता है? क्योंकि लोकतंत्र में जो है आपका विपक्ष भी होता है। ठीक है, विपक्ष भी होता है और जनता भी जो है क्या कर सकती है, आंदोलन कर सकती है। किसी भी चीज़ को, कोई भी चीज़ अगर जनता को नहीं पसंद आई तो उसको लिए क्या कर सकती है कि वो आंदोलन कर सकती है। ठीक है, तो शासन को जवाब देना पड़ता है कि उन्होंने कोई नियम कानून क्यों बनाया है। ठीक है, अभी हाल ही में आपने देखा था किसान कानूनों पर भी बवाल हुआ था। लोकतांत्रिक व्यवस्था में प्रमुख फैसले व्यापक चर्चा और बहस के बाद लिए जाते हैं। आप सबको पता है कि जब भी कोई कानून बनता है तो लोकसभा में बहस होती है, राज्यसभा में बहस होती है। ठीक है, जिससे कि गलती की गुंजाइश कम हो सके और बेहतर निर्णय लेने की संभावनाओं को बढ़ाया जा सके। ठीक है, वहाँ पे पक्ष और विपक्ष दोनों साइड के लोग रहते हैं, तो वो सभी जो है वहाँ पे बहस करते हैं ताकि जो है अगर उसमें कुछ कमी हो तो उसको पूरा किया जा सके और सही निर्णय लिया जा सके। सबसे महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि यह हमें अपनी गलती को ठीक करने का मौका देता है। गलती को आप कैसे ठीक करोगे? अगर आपने इस पाँच वर्ष के लिए कोई गलत सरकार चुन ली है तो आपके पास अगले पाँच वर्ष में फिर एक मौका होता है कि आप उस सरकार को बदल दो। ठीक है, तो ये हमें अपनी गलती ठीक करने का मौका देता है। ठीक है, प्रजातंत्र आपका। अब हमारा देखते हैं, इसमें जो है समानता और असमानता के बारे में भी हमें पढ़ना है। ठीक, तो भारतीय परिवेश में असमानता, तो असमानता कैसे है? भारत में सामान्यतः प्रचलित असमानताओं में से एक है जातिगत व्यवस्था। तो यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा जो है असमानता की बात करता है वो आपके जातिगत व्यवस्था से ही आती है। ठीक है, जिसमें आपने एक शब्द सुना होगा दलित। दलित एक ऐसा शब्द है जो निचली कही जाने वाली जाति के लोग स्वयं को संबोधित करने के लिए प्रयोग में लाते हैं। और दलित का अर्थ क्या होता है? दलित का अर्थ होता है कुचला हुआ या फिर टूटा हुआ। ठीक है, तो इसका अर्थ भी आपसे पहले पूछा जा चुका है, तो इसको आप ध्यान रखना, दलित का क्या अर्थ होता है, कुचला हुआ या टूटा हुआ। इस शब्द का इस्तेमाल करके दलित यह संकेत करते हैं कि पहले भी उनके साथ बहुत भेदभाव होता था और आज भी हो रहा है। ठीक है, ये वर्ड जो है ये इसलिए यूज करते हैं ताकि ये बता सके कि पहले भी उनके साथ बहुत भेदभाव होता था और आज भी ये भेदभाव हो रहा है। ठीक है, तो ये भी जो है आपके क्वेश्चन बन सकते हैं। जो आपके क्वेश्चन आप सब जानते हो कि one liner क्वेश्चन इसमें कम बनते हैं। ठीक है, वन वर्ड क्वेश्चन कम बनते हैं, आपके सेंटेंस वाले क्वेश्चन ज़्यादा बनते हैं ctet में, इसीलिए सेंटेंसेस पे भी आपको पूरा ध्यान देना है। ठीक है, आपसे ये पूछा जा सकता है कि दलित शब्द के इस्तेमाल से दलित क्या संकेत करते हैं, तो उसके लिए पूरा सेंटेंस दिया रहेगा, तो आपको पता होना चाहिए कि उनके साथ पहले भी भेदभाव हो रहा था और आज भी हो रहा है।
अगला हमारा है ओम प्रकाश वाल्मीकि जो है एक लेखक थे, ठीक है, एक दलित लेखक थे, मतलब ये दलित थे। तो ओम प्रकाश वाल्मीकि इनका नाम था, जिनकी एक इनके इन्होंने अपनी आत्मकथा लिखी थी जूठन, ठीक है। और जूठन में उन्होंने क्या बताया था, दलित बालक के रूप में बड़े होने के अनुभवों के बारे में लिखा है, ठीक है, कि वो किस तरह से जो है उनके स्कूल में उनके साथ भेदभाव किया जा सक जाता था, अन्य बच्चों को पढ़ाया जाता था, उनसे झाड़ू लगवाया जाता था, ठीक है। तो इस तरह से किस तरह से वो जब अपने बड़े हो रहे थे तो उन्हें किस तरह से जो है जातिगत व्यवस्था को झेलना पड़ा था, ठीक है। तो वो दलित थे, तो दलित बालक के रूप में बड़े होने के अपने अनुभवों के बारे में लिखा है किस पुस्तक में, तो उनकी आत्मकथा थी जूठन में, ठीक है, ओम प्रकाश वाल्मीकि। जातिगत असमानता के अलावा धर्म, धर्म के आधार पर भी असमानता होती है, लिंग के आधार पर कि स्त्री पुरुष है, वंश के आधार पर उच्च कुल का है, निम्न कुल का है, ठीक है, इन सब के आधार पर भी असमानता समाज में अभी भी देखी जाती है। समाज में जो है संविधान तो बन गया है, ठीक है, सबको समान माना गया है। देखिए आगे जो है जो समानता वाली बात है, यहाँ पे लिखा है कि भारतीय संविधान में सब व्यक्तियों को समान मानता है, लेकिन सभी व्यक्ति अभी तक समाज, जो समाज है हमारा, उसमें समानता अभी तक पूरी तरह से आई नहीं है, ठीक है। अब देखते हैं प्रजातंत्र में समानता क्या। भारतीय संविधान में सभी व्यक्तियों को समान मानता है, ये तो संविधान में लिखा ही गया है, लेकिन इसके बाद भी हम यह नहीं कह सकते कि असमानता खत्म हो गई है। जाति के आधार पर असमानता अभी तक है, धर्म के आधार पर, ठीक है ना, लिंग के आधार पर असमानता अभी तक हमारे समाज में देखी जाती है, हमारे घरों में देखी जाती है। तो ये हम नहीं कह सकते कि असमानता आपकी खत्म हो गई है। जहाँ पहले भेदभाव और दुर्व्यवहार से लोगों की रक्षा करने के लिए कोई कानून नहीं था, यानी कि पहले तो कोई ऐसा संविधान के पहले ऐसा कोई कानून नहीं था ताकि कि लोगों से भेदभाव जो हो रहा है, दुर्व्यवहार हो रहा है, उससे उनकी रक्षा की जा सके। लेकिन अब जो है अनेक कानून के सम्मान तथा उनके साथ समानता के व्यवहार को सुनिश्चित करने के लिए मौजूद है, ठीक है। लोगों के सम्मान के लिए, उनके साथ समानता का व्यवहार करने के लिए अब जो है कई कानून ऐसे बनाए गए हैं, ठीक है, जिनमें से कुछ कानूनों के बारे में यहाँ पे नीचे दिया गया है। समानता को स्थापित करने के लिए संविधान में जो प्रावधान है उनमें से कुछ निम्न है। पहला क्या है, कानून की दृष्टि में हर व्यक्ति समान है, ऐसा कहा गया है। दूसरा क्या है, किसी भी व्यक्ति के साथ उसके धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर, वंश के स्थान पर, वंश के आधार पर, जन्म स्थान और लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। तो ये पांच पॉइंट जो आपके दिए गए हैं, one two three four and five, ये आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है, कि किन आधारों पर व्यक्ति के साथ भेदभाव नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर, वंश, जन्म स्थान और लिंग के आधार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता। ये पांचों पॉइंट आपको पता होने चाहिए, ओके।
तीसरा क्या है, हर व्यक्ति सार्वजनिक स्थलों पर जा सकता है, जिनमें या तो खेल का मैदान हो, सभी जा सकते हैं उसमें, होटल हो, दुकानें हो, बाजार हो, ठीक है ना। सभी व्यक्ति सार्वजनिक कुओं में पानी पी सकते हैं, सड़कों पर जा सकते हैं, नहाने के घाटों का उपयोग कर सकते हैं। तो ये भी कहा गया कि हर व्यक्ति सभी सार्वजनिक स्थानों पर जा सकता है, चाहे वो दलित हो, चाहे वो उच्च जाति का हो, चाहे स्त्री हो, चाहे पुरुष हो, कोई भी हो। चौथा क्या है, अस्पृश्यता का उन्मूलन कर दिया गया। तो अस्पृश्यता जो है ये छुआछूत जो होता था, ठीक है, कि ये छोटी जाति का है इसको मत छुओ, ठीक है ना, इस तरह की बातें जो, तो छुआछूत का भी उन्मूलन कर दिया गया, यानी कि उसको भी समाप्त कर दिया गया है आपके संविधान में। शासन ने संविधान द्वारा मान्य किए गए समानता के अधिकारों को दो तरह से लागू किया है। तो समानता के अधिकार को किस तरह से लागू किया गया है? पहला आपका कानून के द्वारा, कानून बनाए गए इसके लिए, और दूसरा सरकार की योजनाओं और कार्यक्रमों के द्वारा सुविधाहीन समाजों की मदद करके, ठीक है। तो अलग-अलग जो है समाज, सरकार ने जो है कार्यक्रम चलाए, योजनाएँ चलाई ताकि जो है समाज में समानता आ सके। पहले तो उन्होंने कानून बना दिया, कानून आपने देखा ऊपर चार कानून के बारे में, ठीक है, लेकिन उसके अलावा जो है सरकार ने कई योजनाएँ और कार्यक्रम भी चलाए, और इसी दिशा में सरकार द्वारा एक कदम था आपका मध्याह्न भोजन योजना की, ठीक है ना। ये भी जो है समानता लाने का एक प्रयास था, ठीक है। आपसे पूछा जा सकता है कि समानता लाने के प्रयास में चार पांच योजना दे देगी, ये आपका मध्याह्न भोजन योजना भी समानता लाने का सरकार का एक प्रयास था, ठीक है। इस कार्यक्रम के अंतर्गत सभी सरकारी प्राथमिक स्कूलों में बच्चों को दोपहर का भोजन स्कूल द्वारा दिया जाता है, ये तो हम सबको पता ही है। यह योजना भारत में सबसे पहले तमिलनाडु राज्य में प्रारंभ की गई थी। पहले ये भी बात आप याद रखना, सबसे पहले तमिलनाडु राज्य में प्रारंभ की गई और 2001 में उच्चतम न्यायालय ने सभी राज्य सरकारों को कहा कि अपने स्कूलों में छः माह के अंदर इसे आरंभ किया जाए, यानी कि जो मध्याह्न भोजन योजना थी इसको जो है सभी स्कूलों में, सभी राज्य के स्कूलों में लागू करने का आदेश किसने दिया? सुप्रीम कोर्ट ने दे दिया 2001 में। सबसे पहले कहाँ आया था? तो तमिलनाडु में आया था, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे एक फिगर दिया गया है जिसमें मध्याह्न भोजन योजना एक प्राइमरी स्कूल की जो है ये फिगर है। यहाँ पे कुछ बच्चे खा रहे हैं और यहाँ पे एक महिला जो है वो बच्चों को मध्याह्न भोजन जो है दे रही है, ठीक है। अब इससे फ़ायदा क्या हुआ? अब देखिए इस कार्यक्रम के काफ़ी सकारात्मक प्रभाव हुए। दोपहर का भोजन मिलने के कारण जो गरीब बच्चे थे उनकी, उन्होंने अधिक संख्या में स्कूलों में प्रवेश लेना और नियमित रूप से स्कूल जाना शुरू कर दिया कि भाई अब तो स्कूल में दोपहर का भोजन भी मिल रहा है, हमको समस्या नहीं है खाने पीने की। तो अधिक संख्या में वो स्कूलों में प्रवेश लेने लगे और नियमित रूप से स्कूल भी जाने लगे। इस कार्यक्रम से जातिगत पूर्वाग्रहों को कम करने में भी सहायता मिली है, ठीक है, समानता के लिए किया गया था, क्योंकि स्कूलों में सभी जातियों के बच्चे साथ साथ भोजन करते हैं। स्कूलों में सारे जाति के बच्चे आ रहे हैं तो अगर मध्याह्न भोजन मिलेगा तो सबको सेम भोजन मिलने वाला है, ठीक है। कुछ स्थानों पर तो भोजन पकाने के लिए भी दलित महिलाओं को काम पर रखा गया है, ठीक है। कहीं कहीं मध्याह्न भोजन पकाने के लिए दलित महिलाओं को भी काम पर रखा गया है।
एक और पॉइंट याद रखना कि सतत विकास लक्ष्य जो है हमारे, उसमें जो है, जो आपका भूखमरी समाप्त करना, यानी कि हंगर को ख़त्म करना, ठीक है ना, भूख भूख को ख़त्म करना, ये हमारा दूसरा लक्ष्य है, ठीक है। सेकंड जो आपका गोल है, एसडीजी के सत्रह गोल है, आप सबको पता है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के सत्रह गोल हैं, जिसमें से हमारा दूसरा ही लक्ष्य क्या है, भूखमरी समाप्त करना, यानी कि ज़ीरो हंगर, ठीक है। मध्याह्न भोजन कार्यक्रम ने निर्धन विद्यार्थियों की भूख मिटाने में सहायता की है, जो प्रायः खाली पेट स्कूल आते हैं और इस कारण पढ़ाई पर अपना ध्यान केंद्रित नहीं कर पाते हैं। कई बच्चे क्या है, उनके घर पे खाना नहीं मिल पाता तो वो स्कूल तो आते हैं लेकिन खाली पेट आते हैं। अब खाली पेट आएंगे तो उनको पढ़ाई पर ध्यान भी नहीं लगेगा, ठीक है। इसीलिए मध्याह्न भोजन योजना स्टार्ट की गई कि वो लोग भी खा पी सके, अच्छे से पढ़ सके। प्रजातंत्रीय समाज में समानता स्थापित करना एक सतत संघर्ष है, जिसमें व्यक्तियों और विभिन्न समाजों को सहयोग देना है। इसका मतलब क्या है कि जो हमारा प्रजातांत्रिक समाज है, यानी कि लोकतांत्रिक समाज है, जो हम जिस समाज में हम लोग रह रहे हैं, यहाँ पर समा, समानता स्थापित करना एक सतत संघर्ष है। इसका मतलब समानता तो संविधान में दे दी गई है, लेकिन अभी तक जो है ये नहीं किया गया है कि ये समानता किस तरह से लागू हो, ठीक है। समाज में जो है इसे लोगों ने एक्सेप्ट नहीं किया है, इसीलिए ये कहा जाता है कि ये एक सतत संघर्ष है, ठीक। इसमें व्यक्तियों को भी सहयोग देना है और विभिन्न समाजों को भी सहयोग देना है, ठीक है। सबके सहयोग से ही ये समानता स्थापित हो सकती है। यद्यपि लोग यह जानते हैं कि भेदभाव का व्यवहार कानून के विरुद्ध है, ठीक। अब तो सब जानते हैं कि अगर किसी के साथ भेदभाव करेंगे तो वो कानून इसके लिए बनाया गया कानून के विरुद्ध है, फिर भी वे जाति, धर्म, अपंगता, आर्थिक स्थिति और महिला होने के आधार पर लोगों के साथ असमानता का व्यवहार करते हैं। तो अभी भी हम लोग अपने आसपास ही देखते होंगे इस तरह की असमानता का व्यवहार होता ही रहता है लोगों के साथ। भारत के अलावा संसार के अधिकांश लोकतंत्रीय देशों में समानता के मुद्दे पर विशेष रूप से संघर्ष हो रहे हैं। एक उदाहरण के तौर पर आप संयुक्त राज्य अमेरिका में देख सकते हैं। ऐसा नहीं है कि केवल भारत में ही असमानता है, ठीक है, भारत के अलावा अधिकांश लोकतंत्रीय देशों में भी असमानता जो है है, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले देखते हैं हम लोग यहाँ पे किसके बारे में, संयुक्त राज्य अमेरिका के बारे में। संयुक्त राज्य अमेरिका में अफ्रीकी अमेरिकन लोग जिनके पूर्वज गुलाम थे, ठीक है ना, जो आपके अफ्रीका से लोग लाए गए थे अमेरिका में काम करने के लिए, वो गुलाम थे पहले, तो अफ्रीका से लाए गए थे ये, और आज भी अपने जीवन को मुख्य रूप से ये बताते हैं कि हमारे साथ यहाँ पे असमानता होती है। जो अब फिर अमेरिका में जो ब्लैक लोग रहते हैं, ठीक है, काले लोग रहते हैं, उनकी बात कर रहा हूँ। 1950 के दशक के अंत में अफ्रीकी अमेरिकों को समान अधिकार दिलाने के लिए आंदोलन हुआ था, ठीक है। 1950 के दशक के अंत में, यानी कि आपके 1950 का दशक कब तक होगा, 1950 से 1960 के बीच, ठीक है, 1950 से 1960 के बीच में वहाँ पर ये एक आंदोलन हुआ था। इस आंदोलन के बारे में नीचे जो है एक पॉइंट दिया गया है आपके ncert बुक में भी और यहाँ पे भी मैंने इसमें शामिल किया है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। रोज़ा पार्क्स, ठीक है ना, ये एक अफ्रीकी अमेरिकन महिला थी, यानी कि ये ब्लैक महिला थी अमेरिका की। एक एक दिसंबर 1955 को दिन भर काम करके ये थक करके वापस आ रही थी बस में, तो उन्होंने अपनी सीट एक गोरे व्यक्ति को देने से मना कर दिया। यानी कि उस समय इतना जो है असमानता थी कि काला व्यक्ति अगर सीट पे बैठा है, ठीक है, और कोई गोरा व्यक्ति आ जाता है तो इसको क्या होना पड़ेगा, इसको उठना पड़ेगा अपनी सीट छोड़ के, ठीक है ना, ये इसकी सीट पे बैठेगा। तो वो सीट पे बैठी थी, कोई गोरा व्यक्ति आया तो इन्होंने अपनी सीट देने से क्या कर दिया, इनकार कर दिया। उसी दिन से जो है अफ्रीकी अमेरिकनों के साथ असमानता को लेकर के एक विशाल आंदोलन प्रारंभ हो गया, जिसको क्या कहा गया, जिसको कहा गया नागरिक अधिकार आंदोलन, सिविल राइट्स मूवमेंट, ठीक है ना। तो ये आपका एक दिसंबर 1955 से स्टार्ट हो गया था, नागरिक अधिकार आंदोलन, सिविल राइट मूवमेंट्स। आपसे पूछा जा सकता है कि रोज़ा पार्क्स का संबंध जो है किस आंदोलन से है, ठीक है ना, तो ये आपको याद होना चाहिए, नागरिक अधिकार आंदोलन, सिविल राइट्स मूवमेंट्स, अफ्रीकी अमेरिकन महिला थी ये। 1964 के नागरिक अधिकार अधिनियम ने, ठीक है ना, ये आपका आंदोलन वहाँ से स्टार्ट हुआ 1955 से, लेकिन 1964 तक जो है ये नागरिक अधिकार अधिनियम इनको एक बनाया गया और जिसमें नस्ल, धर्म और राष्ट्रीय मूल के आधार पर भेदभाव को निषेध किया गया। कहाँ पे, अमेरिका में। 1964 में ये नागरिक अधिकार अधिनियम बनाया गया था। आंदोलन आपका 1955 में स्टार्ट हुआ था रोज़ा पार्क्स की वजह से, ओके। इसने यह भी कहा कि अफ्रीकी अमेरिकन बच्चों के लिए सब स्कूलों के दरवाजे खोले जाएंगे, यानी कि जो अफ्रीकी मूल के जो बच्चे हैं अमेरिका में, उनके लिए सभी स्कूलों के दरवाजे खोले जाएंगे। पहले क्या था कि इन बच्चों के लिए एक अलग स्कूल था, ठीक है ना, अब उन्हें अलग स्कूलों में नहीं जाना पड़ेगा जो विशेष रूप से केवल उन्हीं के लिए खोले गए थे। अब क्या होगा कि अब जिसमें केवल गोरे बच्चे पढ़ते हैं उसमें भी ये लोग जाके पढ़ सकते हैं, ऐसा कहा गया था 1964 के नागरिक अधिकार अधिनियम में। एक नीचे और पॉइंट है आपका दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम। तो दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 2016, ये देखिए हम लोग अभी भी जो है दिव्यांगता के आधार पर भी असमानता करते हैं, ठीक है। कोई जो है किसी का हाथ पैर एक नहीं है तो उसके साथ हम लोग असमानता का व्यवहार करते हैं। इसके लिए जो है एक आपका दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम आया था 2016 में। इसके अनुसार दिव्यांगों को समान अधिकार प्राप्त हैं और समाज में उनकी पूरी भागीदारी संभव बनाना सरकार का दायित्व है, ठीक है ना। सरकार का दायित्व किया गया कि ये समाज में पूरी तरह से इनकी भागीदारी बनाई जा सके और इनको जो है समान अधिकार दिए गए हैं सबकी तरह। अधिनियम का नाम क्या है, दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 2016 में आया। सरकार उन्हें निःशुल्क शिक्षा देनी है, सरकार को, यानी कि जो आपके दिव्यांग लोग हैं उनको निःशुल्क शिक्षा दीजिए आप। विकलांग बच्चों को स्कूल की मुख्य धारा में सम्मिलित करना है, यानी कि ऐसा नहीं है कि दिव्यांग बच्चों के लिए अलग से स्कूल हो, विकलांग बच्चे भी उन्हीं स्कूलों में पढ़ेंगे जिसमें साधारण बच्चे पढ़ते हैं, ठीक है ना।
कानून का, कानून यह भी कहता है कि सभी सार्वजनिक स्थल जैसे कि भवन हो गया, स्कूल हो गया, in सब में ढलान बनाए जाने चाहिए जिससे वहाँ विकलांगों के लिए पहुँचना सरल हो। ठीक है, तो ढलान ऐसे बनाए जाएं ताकि जो विकलांगों विकलांग लोग हैं वो भी उस जगह पे पहुंच सकें, उस कक्षा में, ठीक है ना, उस भवन के, कोई सरकारी भवन है वहाँ पे भी इस तरह का जो है ढलान बनाया जाए ताकि वो विकलांग लोग भी सही से उस जगह पे पहुंच सकें। सरकार ने इसके लिए सुगम्य भारत अभियान भी चलाया है। तो सुगम्य भारत अभियान भी जो है किसके द्वारा चला, किसके लिए चलाया गया है? तो ये दिव्यांगों के लिए चलाया गया है भारत सरकार के द्वारा। ठीक है, जैसे अगर आपका ढलान जैसे नहीं बनाया जाता है, पहले अगर अगर यहाँ पे देखिए ये कोई कर, स, सरकारी ऑफिस का जो है सीन है, यहाँ पे ढलान नहीं बनाया गया था, ढलान बनाया गया होता तो इस बच्चे को आराम से ये लोग व्हील चेयर से ढलान के माध्यम से ऊपर नीचे पहुँचा देते, लेकिन ढलान नहीं बनाया गया था तो इसको देखिए उठा करके लाया जा रहा है। ठीक है ना, तो इसीलिए जो है ये ढलान बनाने का काम यहाँ पे क्या कहा गया है दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 2016 में। तो अगर चीज़ें आपको अच्छी लगी हो तो आप चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लेंगे और कमेंट आप ज़रूर कर दिया कीजिए। कमेंट आप लोग नहीं करते हैं, कमेंट करके आप बताएंगे कि क्या आपको अच्छा लग रहा है, क्या नहीं अच्छा लग रहा है, तो उस हिसाब से जो है वीडियो और अच्छी बन सकेगी। वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा अगर आपको पसंद आया हो, और शेयर उन दोस्तों तक ज़रूर कर दिया कीजिए जो कि ctet की एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। वीडियो से कुछ नया सीखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।